हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है और आप सभी के काम की है, वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इसी प्रकार की सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को।
गए तो आज हम बात करने वाले हैं सीटेट 2022 की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु पब्लिकेशन की। आप यहां पर देख सकते हैं कंप्लीट गाइड है, जो कि कक्षा एक से पांच के लिए पेपर वन के लिए बेस्ट गाइड है, जिसमें आपको बाल विकास, शिक्षा शास्त्र, हिंदी, इंग्लिश, गणित, पर्यावरणीय अध्ययन के आपको तीन हजार से ज्यादा आपको अध्यायवार महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के चार आपको सॉल्व पेपर मिलेंगे। आप इनको देख सकते हैं, बेहतरीन तरीके की ये बुक है, आप इसको देख सकते हैं। ये बुक आपको मार्केट में भी मिल जाएगी, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने जो है लिंक दे दिया, वहां से भी आप मंगा सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया, आप उससे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो और मार्केट के हर एक बेस्ट जो है बुक स्टोर पर भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप यहां पर देख सकते हैं, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से इस बुक को डिजाइन किया गया है। चलिए, तो आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे सीटेट प्राथमिक स्तर के लिए कक्षा एक से पांच के लिए संस्कृत विषय की भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ स्टडी गाइड भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, लिंक नीचे जाकर आप ले सकते हैं।
आप सभी लोगों को पता है कि बहुत दिनों से जो बीएड वाले छात्र हैं वो lt grade shikshak Bharti की जो है यहाँ पर मांग कर रहे हैं और ये कहने कि जल्द से जल्द इसका विज्ञापन जारी किया जाए, लेकिन फिलहाल ये भर्ती जो है रुकी हुई है अर्हता विवाद को लेकर के। तो ऐसे में lt grade को लेकर के एक बहुत अच्छी खुशखबरी आ चुकी है कि हाई पावर कमेटी अर्हता का विवाद सुलझाएगी। आपको हम यहाँ बता दें कि पीसीएस और राजकीय स्कूलों में पदों की समकक्षता का मामला है और उसको लेकर के अब जो काम है वो बहुत तेजी से स्टार्ट कर दिया गया है। प्रशासनिक सेवा की प्रदेश की सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा पीसीएस और राजकीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक lt grade, प्रवक्ता तथा प्रधानाचार्य के पदों की समकक्ष अर्हता का निर्धारण करने के लिए हाई पावर अंतर विभागीय कमेटी गठित की गई है। शासन के विशेष सचिव डॉक्टर रूपेश कुमार की ओर से जारी आदेश में कमेटी से पंद्रह दिन में अर्हता निर्धारित कर रिपोर्ट देने को कहा गया है। यानी जो भर्ती रुकी हुई थी इतने दिनों से, अब जो है इसको लिए पंद्रह दिन का और इंतजार करना होगा। पंद्रह दिनों के अंदर जो है अर्हता निर्धारण का जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर दे दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं अब जो आपकी lt grade की जो भर्ती है अब वो बहुत ही जल्द आ जाएगी और अब जो है इसमें कोई देर नहीं होगा, क्योंकि अब समय सीमा बता दिया गया है कि पंद्रह दिनों के अंदर आप जो है इस अर्हता भर्ती को सुलझा दें। बात करते हैं इसमें पदों की संख्या कितनी खाली, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि राजकीय स्कूल में नौ हज़ार तीन सौ चौंतीस जो है पद खाली हैं। माध्यमिक शिक्षा विभाग के आंकड़ों के मुताबिक शिक्षकों और प्रधानाचार्यों के नौ हज़ार तीन सौ चौंतीस पद खाली हैं। lt grade शिक्षक शिक्षकों की भर्ती दो हज़ार अठारह के बाद से नहीं हुई है। दो हज़ार अठारह में दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों के लिए भर्ती शुरू हुई थी। योग्य अभ्यर्थी न मिलने के कारण हजारों पद खाली रह गए थे। शिक्षक नहीं होने के कारण स्कूलों में पढ़ाई जो है प्रभावित रही है। तो आप यहाँ देख सकते हैं और एनसीटीई मानकों के अनुसार जो है अर्हता को रखी जाएगी, ये चीज़ भी यहाँ पर बता दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर लिखा है कि राजकीय स्कूलों में शिक्षक भर्ती की अर्हता राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद के माध्यम के अनुसार होगी, सॉरी मानकों के अनुसार होगी। नियमावली में संशोधन के बाद प्रवक्ताओं की भर्ती में भी बीएड अनिवार्य हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हो पीजीटी के लिए भी बता दिया गया कि जो है यहाँ पर बीएड अनिवार्य कर दिया जाएगा। जो होता है ना, अब तक की परास्नातक पास अभ्यर्थियों के लिए साथ ही प्रवक्ता भर्ती में परास्नातक में 50 प्रतिशत अंकों की अनिवार्यता भी की जाएगी। इसके अलावा अन्य संशोधन भी होंगे। तो बहुत सारे बदलाव जो हैं यहाँ पर होने वाले हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिलहाल के लिए अच्छी खबर यही है कि अब जो आपकी lt grade shikshak Bharti है इसका विज्ञापन अब दूर नहीं है। बस पंद्रह दिन में जैसे ही रिपोर्ट सौंप जाएगी उसके बाद कभी भी विज्ञापन आपका जारी किया जा सकता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगली अपडेट जो है वो tgt pgt भर्ती को लिए। आपको ही पता है कि tgt pgt की जो भर्ती आई है 2022 में, उसका आवेदन किया गया, लेकिन उसके बाद जो चयन बोर्ड है वो भूल गया कि मुझे इसका पेपर भी करवाना है। यहाँ पर आया कि चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति के लिए छात्रों का प्रदर्शन, क्योंकि आपको पता है कि चयन बोर्ड में एक भी सदस्य नहीं है और अगर सदस्य नहीं होगा तो परीक्षा कौन करवाएगा। इसको लेकर सबसे पहले तो अब जो छात्र हैं वो भर्ती की परीक्षा की तिथि की मांग ही नहीं कर रहे हैं, अब वो मांग कर रहे हैं कि पहले आप अपनी चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति कर लें। यहाँ पर बताया गया है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति को मांग की मांग को लेकर प्रतियोगी छात्रों ने प्रदर्शन किया है। अभ्यर्थियों का आरोप है कि सदस्यों की नियुक्ति न होने से बोर्ड में भर्ती प्रक्रिया ठप पड़ी है। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने कहा कि सरकार और चयन बोर्ड छात्रों के धैर्य की परीक्षा न ले। चयन बोर्ड सदस्यों की नियुक्ति संबंधी फाइल सीएम के पास महीनों से लंबित है, इससे छात्रों का आक्रोश चरम पर है। प्रदर्शन के बाद छात्रों ने अध्यक्ष संबोधित ज्ञापन दिया। प्रदर्शन में शीतला प्रसाद ओझा, करण सिंह परिहार, शिवशंकर पटेल आदि जो है यहाँ पर शामिल है। तो बड़ी अपडेट यहाँ से जो है निकल कर आ चुकी है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगली अपडेट स्कॉलरशिप को लेकर के है और स्कॉलरशिप की अपडेट में ये बताया गया है कि प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति में अब सिर्फ नौवीं और दसवीं के बच्चों को ही लाभ मिलेगा। यानी आप देख सकते हैं कि स्कॉलरशिप में बहुत ज़्यादा जो है बदलाव किया जा रहा है। यहाँ पर बताया गया है कि केंद्र सरकार ने पिछड़े और अल्पसंख्यक समुदायों के लिए अपनी प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना को नौवीं और दसवीं कक्षा के छात्रों तक सीमित कर दिया गया है। पहले कक्षा एक से आठ तक के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक समुदायों के बच्चों को यह छात्रवृत्ति मिलती थी। सरकार ने इस अधिनियम में जारी नोटिस में कहा कि सरकार के लिए शिक्षा का अधिकार आरटीई अधिनियम 2009 प्रत्येक बच्चे को मुफ्त और प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करना अनिवार्य बनता है। नोटिस में शिक्षण संस्थान के नोडल अधिकारी, आईएनओ, जिलाधिकारी, डीएनओ, राज्य नोडल अधिकारी, एसएनओ को अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय की प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत केवल कक्षा नौवीं और दसवीं के लिए आवेदन को सत्यापित करने के लिए कहा गया है। यानी ये कहा गया कि अब जो कक्षा एक से आठ तक के जो छात्र हैं उनके फॉर्म को वेरीफाई न किया जाए, केवल हम नौवीं और दसवीं को ही हम स्कॉलरशिप दे पाएंगे। ये आज की अपडेट निकल कर आई है अमर उजाला न्यूज़पेपर में। अगली अपडेट है यूपी में सत्रह हजार दो सौ इक्यानवे पदों पर एनएचएम उत्तर प्रदेश में भर्ती, staff nurse, ANM, lab technician आदि के जो पद हैं वो रिक्त हैं, उसकी जो आवेदन प्रक्रिया है वो शुरू भी हो चुकी है। आज के न्यूज़पेपर में इसको दिया गया, हालांकि जब इसका नोटिफिकेशन आया था तब मैंने वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को जो है बता दिया था। इसमें आयु सीमा की बात करें तो इसमें बताया गया कि न्यूनतम आपकी आयु सीमा अट्ठारह से चालीस साल होनी चाहिए। आरक्षित वर्ग को छूट जो है नियमानुसार दी जाएगी। पात्रताएं कौन है, यानी कौन कौन भर सकता है फॉर्म को, तो उम्मीदवारों के पास मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालय से पदानुसार intermediate, BSc nursing, MLT degree, general nursing and midwifery में डिप्लोमा एवं अन्य निर्धारित पात्रताएं होनी चाहिए। यानी हर एक पद के लिए अलग अलग योग्यता है, तो इसके लिए आपको नोटिफिकेशन रीड करना होगा।
चयन प्रक्रिया में बताया गया कि चयन के लिए कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी। सीबीटी में सभी प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे, जिसके लिए सौ अंक निर्धारित हैं। सीबीटी में professional knowledge, general aptitude, reasoning, general awareness आदि विषयों पर जो है प्रश्न पूछे जाएंगे। अंतिम तिथि जो है बारह दिसंबर है, तो जल्दी कर दें, जल्दी आवेदन कर दें। साइट यहाँ पर दे दी गई है W W W dot U P N R H M dot G O V dot in. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। अगली जो अपडेट है वो यहाँ पर एक अच्छी अपडेट नहीं कह सकते हैं। स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा दो हज़ार सत्रह में तीन सौ इक्यासी अभ्यर्थियों के आवेदन निरस्त हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा दो हज़ार सत्रह में कुल तीन सौ इक्यासी अभ्यर्थियों का अभ्यर्थना निरस्त कर दिया गया है। इसमें तीन सौ चौहत्तर अभ्यर्थी ऐसे हैं जो निर्धारित तिथि तक शैक्षिक अर्हता पूरी नहीं करते हैं, जबकि शेष सात का अन्य वजहों से आवेदन निरस्त किया गया है। यह सूची मंगलवार को आयोग की वेबसाइट पर अनुक्रमांक के आधार पर जारी कर दी गई है, तो आप यहाँ पर इन चीज़ों को देख सकते हैं। गौरतलब है कि आयोग ने चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण विभाग और चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाओं विभाग में स्टाफ नर्स चार सौ अड़तालीस पदों पर भर्ती के लिए दो हज़ार सत्रह में आवेदन मांगा था। अर्हता के विवाद को लेकर कुछ अभ्यर्थी कोर्ट चले गए थे, इसके चलते भर्ती जो है लटक गई। इसके बाद आयोग ने जनवरी दो हज़ार बाईस में इस भर्ती का पुनर्विज्ञापन जारी किया। साथ ही पदों की संख्या भी सौ से सौ बढ़ाकर पाँच सौ अट्ठावन हो गई। इसके लिए प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा आयोजित की गई। आयोग के सचिव के अनुसार इस भर्ती परीक्षा में कुछ ऐसे अभ्यर्थियों ने भी आवेदन किए हैं जिनके पास अनिवार्य योग्यता नहीं है, लिहाजा तीन सौ चौहत्तर अभ्यर्थियों का जो है अभ्यर्थन निरस्त कर दिया गया है। शेष सात का अन्य वजहों से अभ्यर्थन निरस्त कर दिया गया है। ठीक है, तो फिलहाल आप देख सकते हो कि तीन सौ चौहत्तर जो यहाँ पर छात्र थे, अभ्यर्थी थे, उनकी अभ्यर्थना निरस्त कर दिया गया है। और इसलिए निरस्त किया गया है क्योंकि फॉर्म भरने की अंतिम तिथि के पहले इनके पास वो शैक्षिक योग्यता नहीं थी जिसकी उसकी मांग थी। बाद में रिजल्ट आया होगा, चीज़ें हुई होंगी, लेकिन उस समय तक नहीं थी, इसलिए उनका जो आवेदन है वो निरस्त कर दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पर अगली अपडेट बता दें कि अगर आप लोग CTET 2022 की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है परीक्षावीर चैनल की, आप जाकर उस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। बहुत ही दमदार क्लास वहां पर चल रही है। ठीक है, बिल्कुल फ्री क्लासेस है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया परीक्षावीर चैनल का, तो तुरंत जाएं और तुरंत सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।